हे दोस्तों, इस वीडियो के ज़्यादातर Gangster या तो palwal पुलिस द्वारा किए गए एनकाउंटर में मारे जा चुके हैं या फिर जेल की सलाखों के पीछे सजा काट रहे हैं। इस लिस्ट में दसवें नंबर पर नाम आता है कुख्यात Gangster रॉकी जैंदापुरिया का। इस पर हत्या, हत्या के प्रयास और मारपीट के कई आपराधिक मामले दर्ज हैं। इसने अक्टूबर 2020 में प्रदीप नामक युवक को शराब पिलाने के बाद उसकी पीट पीट कर हत्या कर दी थी। हत्या के बाद इसने पुलिस को गुमराह करने के लिए प्रदीप की बाइक को हाजीपुर नहर में फेंक दिया। आपको बता दें कि इससे पहले भी इस पर हत्या का एक मामला दर्ज था, जिसमें इसे आजीवन कारावास की सजा हुई थी, जिसमें यह जमानत पर बाहर आया हुआ था। प्रदीप की हत्या के बाद से रॉकी फरार चल रहा था। अंततः जनवरी 2021 में गुप्त सूचना के आधार पर इसे गिरफ्तार कर लिया गया है। इसके बाद इस लिस्ट में नौवें नंबर पर नाम आता है कुख्यात Gangster राहुल घरोतिया का। इस पर हत्या, अपहरण और रंगदारी के दर्जनों आपराधिक मामले दर्ज हैं। इसे हत्या के एक केस में गिरफ्तार भी किया गया था, पर जमानत पर बाहर आने के बाद यह पेरोल जम करके फरार हो गया। इसके बाद नवंबर 2017 में इसने अपने छह साथियों के साथ फरीदाबाद के एक कंपनी में घुसकर फायरिंग कर कंपनी के मालिक से 50 लाख की रंगदारी मांगी थी। यह पूरी घटना कंपनी में लगे सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गई थी। इसके बाद से पुलिस लगातार इसकी तलाश में जुटी हुई थी और जनवरी 2019 में मुठभेड़ के बाद इसे झज्जर से गिरफ्तार कर लिया गया। इस लिस्ट में आठवें नंबर पर नाम आता है palwal के कुख्यात Gangster हेमराज उर्फ हेमू का। इस पर हत्या, हत्या के प्रयास और मारपीट के कई आपराधिक मामले दर्ज हैं। इसी वजह से इस पर पचास हजार का इनाम घोषित किया गया था। इसने मार्च 2017 में अपने साथियों के साथ मिलकर जोधपुर निवासी देवेंद्र उर्फ देवा की गोलियों से भूनकर हत्या कर दी थी। इस हत्या के बाद से पुलिस लगातार इसकी तलाश में जुटी हुई थी। मई 2017 में पुलिस और हेमू के बीच मुठभेड़ भी हुई थी, पर हेमू इस मुठभेड़ में बच निकला था। इसके एक महीने बाद ही जून 2017 में पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर हेमू को गिरफ्तार कर लिया था। इसके बाद इस लिस्ट में सातवें नंबर पर नाम आता है पचास हजार के इनामी बदमाश गौरव तेवतिया का। इस पर हत्या, हत्या के प्रयास और मारपीट के कई आपराधिक मामले दर्ज हैं। इसने दिसंबर 2014 में हत्या की वारदात को अंजाम दिया था। उस समय यह नाबालिग था। इसके बाद वर्ष 2015 में इसने लूट की कई वारदातों को अंजाम दिया। इसी बीच इसे गिरफ्तार भी कर लिया गया था, पर जमानत पर बाहर आने के बाद यह पेरोल जम करके फरार हो गया। इस पर अवैध हथियार के अठारह मामले दर्ज हैं। नवंबर 2018 में इसने एक कंपनी के मालिक पर गोलियां चलाकर उससे पांच लाख की रंगदारी मांगी थी। पुलिस लगातार इसकी तलाश में जुटी हुई थी और 29 नवंबर 2018 को गुप्त सूचना के आधार पर इसे गिरफ्तार कर लिया गया। इस लिस्ट में छठवें नंबर पर नाम आता है palwal के कुख्यात Gangster कैलाश डांगर का। इसने वर्ष 2015 में अपने ही गांव के एक युवक की हथौड़े से मारकर हत्या कर दी थी। इसके बाद वर्ष 2016 में इसे गिरफ्तार कर लिया गया, पर दो साल जेल में रहने के बाद यह जमानत पर बाहर आ गया। इसके बाद जून 2021 में इसने अपने भाई की हत्या का बदला लेने के लिए एक बदमाश की गोलियों से भूनकर हत्या कर दी थी। इसके अलावा मार्च 2022 में हुई Gangster जसवीर की हत्या में भी इसका नाम सामने आया था। पुलिस लगातार इसकी तलाश में जुटी हुई थी। इसी बीच गुप्त सूचना के आधार पर इसे गिरफ्तार कर लिया गया है।
इसके बाद इस लिस्ट में पाँचवें नंबर पर नाम आता है कुख्यात Gangster मन्नू जना चोलिया का। इसने जून 2018 में अपने दो साथियों के साथ मिलकर अपने ही गाँव के एक वकील पर गोलियों से हमला किया था। हालाँकि इस हमले में वो वकील बच गया और मन्नू को दो महीने की जेल हुई थी। इसके बाद जनवरी 2019 में इसने फरीदाबाद से एक कार लूटी और फिर पलवल में धर्मू नाम के व्यक्ति के घर पर गोलियाँ चलाई थी। इतना ही नहीं, इस पर पलवल के एक शराब कारोबारी से पचास लाख की रंगदारी मांगने का मामला भी दर्ज है। जनवरी दो हज़ार उन्नीस में इसे गिरफ़्तार भी कर लिया गया था, पर दो महीने जेल में रहने के बाद ये जमानत पर बाहर आ गया। बाहर आने के बाद यह फिर से वारदातों को अंजाम देने लगा। अक्टूबर 2019 में इसने पलवल के एक व्यापारी से 50 लाख की रंगदारी मांगी और पैसे न देने पर इसने उस व्यापारी के एक आदमी की हत्या कर दी थी। इस हत्या के बाद से यह फरार चल रहा था। अप्रैल 2020 में इसने उत्तर प्रदेश के एक गाँव में एक आर्मी वाले से लड़ाई करने के बाद उसके घर पर 30-40 राउंड गोलियाँ चलाई थी। इसी बीच पुलिस ने इस पर पच्चीस हजार का इनाम घोषित कर दिया। पुलिस लगातार इसकी तलाश में जुटी हुई थी और जून 2021 में जब यह अपने घर वालों से मिलने आया हुआ था, उसी समय पुलिस ने इसे गिरफ्तार कर लिया। उन्नीस महीने जेल में रहने के बाद यह फरवरी 2022 में जमानत पर बाहर आया हुआ है। इस लिस्ट में चौथे नंबर पर नाम आता है पलवल के कुख्यात Gangster जसबीर दिघोटी का। इस पर हत्या, हत्या के प्रयास और लूटपाट के कई आपराधिक मामले दर्ज थे। इसने वर्ष 2017 में फरीदाबाद के एक व्यापारी से 50 लाख की रंगदारी मांगी और रंगदारी न देने पर इसने अपने साथियों के साथ मिलकर उस व्यापारी पर जानलेवा हमला भी किया था। इसके अलावा इसने वर्ष 2018 में अपने साथियों के साथ मिलकर सुनील नामक युवक की गोलियों से भूनकर हत्या कर दी थी। इतना ही नहीं, इस पर वर्ष 2012 में भी हत्या का एक मामला दर्ज था। अप्रैल 2019 में इसे गिरफ्तार भी कर लिया गया था, पर कुछ समय जेल में रहने के बाद यह जमानत पर बाहर आ गया। अंततः मार्च 2022 में चार पांच बदमाशों ने इसी के घर पर गोलियों से भूनकर इसकी हत्या कर दी थी। इसके बाद इस लिस्ट में तीसरे नंबर पर नाम आता है कुख्यात Gangster अंकित पंडित का। इस पर छह हत्या समेत कुल 20 से ज्यादा आपराधिक मामले दर्ज हैं। जुलाई 2014 में इस पर हत्या का पहला मामला दर्ज हुआ था। इसके बाद सितंबर 2015 में इसने चांदहट थाना क्षेत्र में एक हत्या की वारदात को अंजाम दिया। इतना ही नहीं, इस पर सितंबर 2016 में हथनी थाना क्षेत्र में नेत्रपाल नामक व्यक्ति की गोली मारकर हत्या करने का मामला दर्ज है। इसके अलावा इसने वर्ष 2019 में तीन हत्या की वारदात को अंजाम दिया था। इसी वजह से इस पर पचास हजार का इनाम भी रखा गया था। पुलिस लगातार इसकी तलाश में जुटी हुई थी और सितंबर 2019 में इसे राजस्थान से गिरफ्तार कर लिया गया। इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर नाम आता है पलवल के कुख्यात Gangster हरेंद्र उर्फ हर्रो का। इस पर पांच हत्या समेत कुल 30 से ज्यादा आपराधिक मामले दर्ज हैं। इसने नवंबर 2017 में जेल के अंदर से ही अपने साथियों के द्वारा गांव धमाका निवासी एडवोकेट ओम प्रकाश की हत्या कराई थी। आपको बता दें कि नवंबर 2017 में पेशी के दौरान अंकित धमाका, रॉकी जैदापुर और रवि ने मिलकर हरेंद्र को बेइज्जत कर इसके साथ मारपीट की थी। इसी बात का बदला लेने के लिए हर्रो ने जेल के अंदर से ही अंकित के पिता की हत्या करा दी। आपको बता दें कि हरेंद्र उर्फ हर्रो पहलवान पलवल का पहला Gangster था जिस पर पुलिस ने पहली बार पचास हजार का इनाम रखा था। फिलहाल यह पिछले कई सालों से जेल में बंद है।
इसके बाद इस लिस्ट में पहले नंबर पर नाम आता है कुख्यात Gangster अजय गुर्जर का। एक समय यह ताइक्वांडो का इंटरनेशनल लेवल का खिलाड़ी था और इसने नेशनल लेवल पर भी आठ गोल्ड मेडल जीते थे। वर्ष 2004 में इसने आपसी विवाद में एक आदमी को चाकू मार दिया था, जिसके बाद इसे गिरफ़्तार कर लिया गया। जेल से बाहर आने के बाद ये अपराध को ही अपना पेशा बना लिया। इस पर वर्ष 2012 में हरियाणा के एक पूर्व मंत्री के भतीजे से रंगदारी मांगने और पैसे न देने पर उस पर गोली चलाने का मामला भी दर्ज है। इसने वर्ष 2008 से लेकर 2018 तक हत्या और रंगदारी के तीस से ज़्यादा आपराधिक वारदातों को अंजाम दिया है। वहीं दूसरी ओर इसके मुंबई अंडरवर्ल्ड से भी अच्छे संबंध है। पुलिस लगातार इसकी तलाश में जुटी हुई थी और जनवरी 2022 में इसे फिर से गिरफ़्तार कर लिया गया है। अगली वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हो नीचे comment करके बताओ। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। इसी तरह की और वीडियो के लिए हमारे चैनल को subscribe करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।